हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब इस्टार इलक्टोनिक की और से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं कैन वुट का स्टीरियो इंटिग्रेटिट एम्प्लिफियर जो के 120 वाट में है और जिसमें 6 बेंड ग्राफिक एक्क्यूलाइ इसमें डबल केशिट प्लेयर है जो जिसमें रिकोडिंग भी एकदम फाइन होके है जो हम आपको करके दिखाएंगे और इसमें ओक्स वगेरा सिस्टम जिससे आप डीवडी सीडी वगेरा और फोनो टूनर वगेरा भी आप इससे चला सकते हैं दोस्तों आईए इसके फंक और सबसे पहले हैं हम आपको इसका सीडी ओक्स वगेरा चला के दिखा देंगे जिससे पीछ हमने डीवीडी कनेक्ट की भी है हमें केवाल यह सिलेक्टर्स दवानें यह सीडी वीडियो पर है यह टूनर पर है यह फोनों पर है और यह टेप ऑप्शन जब आप यह टेप द काईफेक्ट रिकोडिंग में आ जाएगा और यह नॉर्मल आप कर सकते हैं आईए पहले इसका मैं टेप चला कर दिखा देता हूं यह टेप ऑप्शन पर है इसमें हम यह कैसेट लगाएंगे कि अधियर आपको चला कर दिखाता हूं यह इसका बैलेंस है राइट लेफ एंट सेंटर है कि मिली गया है मिली गया हाइप आप मुझे जोस्तों केसित का यह पारवर्ड की रिवाइंट की यह यह पिले, यह पाउश, और यह सी सरी के से दूसरी के से चला कर दुखा दें, साइट टू, यह पिले, या बताम या रो, हमें तो खिल गया, कोई मिल गया, देख है, यह पारवर्ड है, यह रिवाइंड है, यह पिले, यह पाउश, कर मिल Geo कि आधि गया यह आधिसकी आपको रिकोरडिंग्स चला कर दिखा wire कर देता हुँ क्ले तो हम इसमें Master PhD आपना जो कि वं यह गानओ चलाएंगे और यह Biscuit जिसमें हम रिकोरडिंग करेंगे घ्रक तो यहां तो औरिंजल पीस लगेगा जिससे हम रिकॉर्डिंग जिससे हमें लेनी है और जिससे हमें रिकॉर्डिंग करनी है यहां बिलेंग पीस लगेगा तो सबसे पहले हम इसका फिले और रिकॉर्डिंग दोनों स्विचेस दवाएंगे इस तरीके से यहां से हम इसको पाउश कर सकते हैं पहले हम यहां अपना सेट कर लेंगे अब हम इसका पाउश चोड़ देंगे जहां भी हमें रिकोडिंग करनी है अब हम देख लेते हैं हमारी रिकोडिंग कैसी आई तो पहले हम इसको थोड़ा सा रिवर्स करेंगे अफिर हम पिले करेंगे अब यह रिकोडिंग अब शुरू होगी हमारी हमारी रिकोडिंग थी दोस्तों और जब पहले का समें बरावा था वह सौंग आ रहा आ चुका है और फुल वर्किंग रिकोडिंग और वो नाइस रिकोडिंग है इसकी आपको एकदम बिल्गुल सेम कोपी मिलेगी इसमें आइए मैं आपको इसका सीडी ओक्स चला कर दिखा देता हूं जो हमने पीछे डीवीडी कनेक्ट किये उससाब यह सीडी ओक्स चला सकते हैं यह सी जैसे मुखडे पे बिंदिया सितारा चांद जैसे मुखडे पे बिंदिया सितारा नहीं भूलेगा मेरी जान यह सितारा वो सितारा माना तेरी नजरों में मैं हुए कवारा हुआ वारा नहीं भूलेगा मेरी जान यह लोड़ने जोन तो दोस्तों यह थी इसकी फुल वरकिंग उमीद आपको बहुत पसंद आई होगी अगे इसकी बेक साइड दिखा देता हूं देखे दोस्तों यह इसकी बेक साइड है और यह टू चैनल फॉर चैनल एंप्लिफायर है जिसमें 8-16 तक आप स्पिकर्स इसमें लगा सकते हैं तो यह आपका मेन स्पिकर्स है जिसमें आप लगा सकते हैं और नीचे सर्राउंड स्पिकर्स है जिसमें आप तो स्पिकर लगा सकते हैं यह केंड इस्टियो केशिट एम्पिलिफार जिसका मॉडल नमर है के एक अर्शी सोकेट उसका डायोगुराम दे रखाए किस तरह चीज इसमाटेश करके चला सकते हैं तो आये दोस्तों वीडियो को ना जाद लंबा करते हैं इसके हम आपको प्राइश बता जेते हैं तो देखा आपने दोस्तों केनवुट का स्टेरियो इंट्रेटर एंप्लिफार पिलस एक क्यूलाइदर डबल केसिट पिलेयर यह बहुत नाइस पीस है और यह आज मेरे पास बहुत अच्छा प्रोडेक्ट आये बाई जो मैं चाहता हूं अपने कस्टूमरों को ज्यादा से ज्यादे अच्छी और थोड़ी सस्ती चीजे लाकर आपको दे सकूं इसकी कोशिश करता हूं तो चलिए मैं इसका आपको प्राइज बतायता हूं यह सेट आपको पड़ जाएगा 9500 रुपे 9500 उनली जिस भाई नहीं भी लेना मिल सकते हैं या संपर कर सकते हैं आज की वी